नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ वर्ष 2021 का राशिफल मीन लगन व मिथुन राशि के जातकों के लिए। अगर आपका कॉम्बिनेशन ये है कि आपका मीन लगन है और मिथुन राशि है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। मीन लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जो लगन कुंडली है उसके पहले भाव में 12 नंबर की राशि लिखी हुई है, इसका अर्थ है आपका मीन लगन है। और चंद्रमा आपके चौथे भाव में बैठा है तीन नंबर की राशि में, इसका अर्थ है आपकी मिथुन राशि। मीन लगन व मिथुन राशि की कुंडली ये है, यानी मीन लगन और मिथुन राशि की अगर कुंडली का कॉम्बिनेशन आपका बन रहा है तो वर्ष 2021 आपके लिए कैसे जाएगा। मैंने ये जो राशिफल बनाया है ये मेन चार ग्रहों के आधार पर बनाया है, देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज, राहु और केतु। मीन लगन में बात करें तो वर्ष का जब आरंभ होगा तो देवगुरु बृहस्पति व शनि महाराज एकादश भाव में होंगे और 6 अप्रैल के बाद गुरु द्वादश में चले जाएंगे और सितंबर के बाद फिर गुरु मकर में आएंगे और फिर नवंबर को गुरु द्वादश में जाकर वर्ष के अंत तक गुरु द्वादश में ही रहेंगे। शनि महाराज पूरे वर्ष भर आपके एकादश में रहेंगे मकर राशि में, जहाँ का वो हमेशा बहुत अच्छा फल देते हैं। शनि महाराज तीन, छः, ग्यारह का बहुत अच्छा फल देते हैं और देवगुरु बृहस्पति भी एकादश भाव का अच्छा फल देते हैं, पर बीच बीच में वो द्वादश पर भी जाते रहेंगे। राहु वर्ष भर आपके तीसरे भाव में रहेंगे और राहु तीन, छः, दस और ग्यारह का बहुत अच्छा फल देते हैं। राहु तीसरे भाव में रहेंगे और भाग्य भाव में आपके केतु विराजमान रहेंगे। और अगर हम मिथुन राशि की बात करें तो मिथुन राशि में इस समय शनि की ढैया चल रही है। शनि महाराज आपके अष्टम भाव से गोचर कर रहे हैं और वर्ष का जब आरंभ होगा तो देवगुरु बृहस्पति भी आपके अष्टम भाव में होंगे, यानी आपका वर्ष के आरंभ में दशमेश भी अष्टम में होगा और आपका सप्तम सप्तमेश भी अष्टम में होगा। इसका अर्थ यह है कि आपका जो काम के भाव का स्वामी है वो भी अष्टम में और आपके दाम्पत्य जीवन का स्वामी भी अष्टम में होगा। छह अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति भाग्य भाव में चले जाएंगे जो बहुत शुभ हो जाएंगे। राहु द्वादश भाव में विराजमान रहेंगे वर्ष भर और केतु रहेंगे आपके छठे भाव में। तो मीन लगन व मिथुन राशि के जातकों के लिए वर्ष 2021 कैसा जाएगा? अब इसमें सबसे पॉजिटिव बात यह आ रही है कि ये जो कॉम्बिनेशन बना है इसमें हमें गुरु की शुभता पूरे वर्ष भर मिलेगी। जैसे जब मीन लगन के हिसाब से लें तो वर्ष में जब गुरु मकर राशि में होंगे तो देवगुरु बृहस्पति एकादश में होंगे, जहाँ का वो बहुत अच्छा फल देते हैं। और जब देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में चले जाएंगे तो वो मिथुन राशि से आपके भाग्य भाव में आ जाएंगे और वहाँ का बहुत अच्छा फल देते हैं। तो वर्ष भर हमें गुरु की शुभता मिलती रहेगी। लेकिन तब उसके बावजूद भी ये कॉम्बिनेशन मीन लगन और मिथुन राशि का खाली सेवेंटी परसेंट ही बढ़िया देगा। इसको मैंने एट्टी या एट्टी फाइव परसेंट नहीं दिया, इसको सेवेंटी परसेंट दिया। उसका रीजन क्या है? जब मीन लगन में देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर एकादश भाव में होंगे तो वो उस समय ऐसा होगा जब मिथुन राशि के आधार पर गुरु और शनि आपके अष्टम में होंगे। यहाँ पे हमें थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे कर्म भाव का स्वामी अष्टम में होगा और हमारे दाम्पत्य जीवन का भी स्वामी अष्टम में होगा। तो मेरा ये मानना है कि हमें थोड़ी सी सावधानी लेके चलनी पड़ेगी। हम बिल्कुल बेफिक्र होकर काम नहीं कर सकते, थोड़ी सी सावधानी लेके चलेंगे कैरियर पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हम देखते हैं कि हमारे लिए ये गोचर क्या फल दे रहा है। तो वर्ष भर हमारे पास कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएँ घट सकती हैं, क्योंकि गुरु पहले एकादश में रहेंगे और फिर भाग्य भाव में रहेंगे। लेकिन तब भी मैं आपको कहूँ कि ये जो जनवरी, फरवरी और मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च और ये जो सितंबर, अक्टूबर, ये जो समय है, इसमें आप कैरियर को लेकर किसी बड़े प्रकार की जोखिम मत लीजिए, विशेषकर जनवरी, फरवरी, मार्च में। जनवरी, फरवरी, मार्च में आप कैरियर को लेकर कोई बहुत बड़ी जोखिम मत लीजिएगा। मान रहे हैं गुरु आपका एकादश में है और शुभ है आपका, लेकिन यहाँ से गुरु अष्टम में है। कोई कोई भी ग्रह जो है वो लगन से अगर शुभ है और राशि से अगर अशुभ है तो थोड़ी सी नेगेटिविटी उसमें विद्यमान होती है। तो आप जनवरी, फरवरी, मार्च में किसी प्रकार की कोई रिस्क लेने का, जैसे कोई जॉब बदलने का या व्यापार में कोई बहुत बड़ा निवेश करने का, इस प्रकार का रिस्क ना लें तो आपके लिए सही रहेगा। और बाकी जो वर्ष के महीने हैं, जैसे अप्रैल, मई, जून, नवंबर, दिसंबर, ये भी आपके लिए पॉजिटिव रहेंगे। बस जुलाई, अगस्त, सितंबर में गुरु और शनि थोड़े से वक्री होंगे तो थोड़ा सा काम आपका थोड़ा सा स्लो होगा। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो पूरा वर्ष है आपके पास काम के लिए। लेकिन अगर आप काम को थोड़ी सी सावधानी से करें, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च को विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। अगर आप जनवरी, फरवरी, मार्च में कुछ भी काम करने का, ये नहीं कह रही मैं कि जनवरी, फरवरी, मार्च में आपके संग कुछ बुरा होने वाला है, पर वो समय ऐसा है कि एक तरफ तो गुरु एकादश में होंगे और एक तरफ गुरु आपके अष्टम में होंगे, तो दो जगह प्रॉब्लम आ सकती है, एक तो आपके काम में, एक आपके दाम्पत्य जीवन में। इसलिए इस समय जो भी डिसीजन लें बहुत सोच विचार के लें, जल्दबाजी में कोई डिसीजन ना लें। और ये जुलाई, अगस्त, सितंबर के समय में थोड़ी सी सावधानी रखिएगा। गुरु वक्री होंगे और शनि वक्री होंगे। जब दो बड़े ग्रह वक्री होते हैं तो कुछ ना कुछ चेंजेस लाइफ में आते हैं। इसलिए वर्ष में आपको कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएँ घटेंगी। जनवरी, फरवरी, मार्च में थोड़ी सावधानी रखिए। आपके लिए शुभ समय रहेंगे अप्रैल, मई, जून, नवंबर, दिसंबर। इसमें आप अपने कैरियर से जुड़ा कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं, आपको जॉब मिल सकती है। यही मैं नहीं कह रही कि जॉब आपको जनवरी, फरवरी, मार्च में नहीं मिल सकती, वहाँ भी मिल सकती है जॉब, लेकिन जनवरी, फरवरी, मार्च में आप जॉब को बदलिएगा मत। साथ ही आप व्यापार में कोई अच्छा निवेश कर सकते हैं, किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। आर्थिक स्थिति आपकी उत्तम रहेगी। उसका रीजन क्या है कि मीन लगन के कारण शनि एकादश भाव में रहेंगे, धन के भाव में, लाभ भाव में शनि रहेंगे और यहाँ पे भी शनि जो है अष्टम पे बैठ के आपके धन भाव को लगातार देखेंगे। गुरु एकादश में रहेंगे और यहाँ से भी गुरु आपके धन भाव को देखेंगे। तो फाइनेंशियल पोजीशन में आपको कोई टेंशन नहीं है। फाइनेंशियल पोजीशन आपकी वर्ष भर अच्छी रहेगी। पैसे के कारण आपके कोई काम वर्ष 2021 में नहीं रुकेंगे, बल्कि वर्ष 2021 ऐसा है कि आपके कई रुके हुए काम इस वर्ष पूरे हो सकते हैं। बस आप थोड़ा सा प्लानिंग करके चलें कि जहाँ थोड़ा सा समय खराब है वहाँ थोड़ा सा काम के लिए रुक जाएं।
दाम्पत्य जीवन के लिए मैं ज़रूर कहूँगी कि दाम्पत्य जीवन में हमेशा विशेष रूप से सावधानी रखनी पड़ेगी जनवरी, फरवरी, मार्च, सितंबर, अक्टूबर, क्योंकि सप्तम भाव का स्वामी अष्टम में गया है, क्योंकि ये गोचर पहले आया था उनतीस मार्च से लेकर उनतीस जून के बीच में। तो मेरे पास कई लोगों ने कहा कि साहब हमने तो तलाक का डिसीज़न ले लिया, तो ऐसा फास्ट डिसीज़न मत लीजिए, गोचर आया है वो गोचर चला भी जाएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। अगर आपको लगता है कि मतभेद ज़्यादा बढ़ गया तो थोड़े दिनों के लिए अलग हो जाइए। कई बार किसी भी काम का जो सोल्यूशन क्या निकल आता है कि आपकी दूरी, कई बार आपकी दूरी उसी काम को पूरा कर देती है, तो आप थोड़ी देर में दूरी रखिए, उसके बाद वही देवगुरु बृहस्पति आपके सप्तम भाव का स्वामी आपके भाग्य भाव में चला जाएगा, तो हो सकता है आपकी गलतफहमी दूर हो जाए। इसलिए दाम्पत्य जीवन में सावधानी। आपका मीन लगन व मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है और आप इस वर्ष अपनी संतान प्लान कर सकते हैं, आपको संतान सुख मिल सकता है और संतान से जुड़ी खुशखबरी भी मिल सकती है। आप विवाह के इच्छुक हैं, मीन लगन व मिथुन राशि है, तो इस वर्ष 2021 में आपका विवाह भी हो सकता है। स्वास्थ्य का आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा जनवरी, फरवरी, मार्च में, जब यहाँ पर गुरु और शनि के अलावा सूर्य, बुध, शुक्र जैसे ग्रह इकट्ठे होंगे, उस समय अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और अगर आप मीन लगन व मिथुन राशि के जातक हैं और आपका कोई कोर्ट केस वगैरह चल रहा है वर्ष 2021 में, तो उसमें जनवरी, फरवरी, मार्च और सितंबर, अक्टूबर में ध्यान रखिएगा। ये वो समय होगा जब गुरु आपके अष्टम में होंगे। गुरु जब अष्टम में होते हैं तो शत्रु आपके ज़्यादा भारी हो जाते हैं, क्योंकि गुरु की कनेक्टिविटी आपके द्वादश भाव से हो जाती है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो कोर्ट केसेस में बिल्कुल सावधानी, गुरु शत्रु आप पे हावी होने की कोशिश करेंगे, शत्रु कोशिश करेंगे कि आपका ज़्यादा बिगाड़ कर सके, इसलिए इस समय थोड़ी सी सावधानी रखिएगा। तो इस तरीके से हमारे लिए हमारे काम बनने का जो समय आ रहा है वो आ रहा है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, नवंबर, दिसंबर, और सावधानी रखने के लिए जुलाई, अगस्त, सितंबर। पर जॉब आप जनवरी, फरवरी, मार्च में जॉब मत बदली बदलिएगा और साथ ही जनवरी, फरवरी, मार्च में व्यापार में कोई बहुत बड़ा निवेश का जोखिम मत लीजिएगा। अब इसके साथ एक सावधानी की जरूरत है कि मीन लगन और मिथुन राशि होने के कारण हमारे पास मिथुन राशि है, शनि अष्टम में चल रहे हैं, तो शनि की ढैया का उपाय जरूर करिए। शनि की ढैया के उपाय के तौर पर आप शनि महाराज के मंदिर जाइए, वहाँ पर छायादान करिए। छायादान के लिए स्टील की कटोरी लीजिए, उसमें एक रुपये का सिक्का डालिए, सरसों का तेल या तिल का तेल डालिए, उसमें अपनी छाया देखिए और उसके बाद उसे शनि महाराज की मूर्ति पर चढ़ा दें। शनि से जुड़ी वस्तुओं का दान आप शनिवार को कर सकते हैं, किसी को, गरीब आदमी को कुछ पैसा दे सकते हैं, उड़द की दाल की कचौड़ी खिला सकते हैं, कोई लोहे की वस्तुएँ, चिमटा, कोई कढ़ाई वगैरह दे सकते हैं, काला कपड़ा दे सकते हैं, काली उड़द दे सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि मुझे वर्ष 2021 में कोई बहुत अच्छी चीज़ प्लान करनी है, व्यापार में कोई बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी है या करियर को जुड़ा कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि शनि महाराज को प्रसन्न करने के लिए हनुमान जी की पूजा करिए। उसका सबसे बढ़िया उपाय ये है कि आप सात शनिवार हनुमान जी को चोला चढ़ाएँ। अब हनुमान जी को चोला चढ़ाने के लिए आपको मंदिर में एक तो सिंदूर लेके जाना पड़ेगा, सिंदूर, चमेली का तेल, चांदी का वर्क।
पाँच मोतीचूर के लड्डू, एक देसी पान का बीड़ा जिसमें पाँच जो है लौंग लगी हो, वो आप मंदिर में ले जाइए, पुजारी जी हनुमान जी को चूल्हा चढ़ा देंगे। उसके बाद जब हनुमान जी के चूल्हा चढ़े तो सिंदूर से अपने माथे पे तिलक भी लगा लीजिए। इस प्रकार आप सात शनिवार अगर आपका कोई महत्वपूर्ण काम है जो आप चाहते हैं कि वर्ष 2021 में पूरा हो जाए, क्योंकि शनि की ढैया चल रही है, इसलिए अगर आप हनुमान जी की पूजा करेंगे तो निश्चित रूप से वर्ष 2021 में आपका वो महत्वपूर्ण काम पूरा हो जाएगा। इसका अर्थ यह हुआ कि मीन लगन और मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है तो ये आपका वर्ष समय 70 परसेंट तक बढ़िया है। वर्ष भर आपके संग शुभ घटनाएँ घटेंगी, लेकिन वर्ष भर जो कुछ भी करिए तो प्लानिंग से करिए, इस बात का ध्यान रखिए। जहाँ मीन लगन में ग्रहों की स्थिति बहुत पॉजिटिव है, वहीं वर्ष के आरंभ में जनवरी, फरवरी, मार्च में देवगुरु बृहस्पति आपके अष्टम में होंगे, जो आपके दशम भाव के स्वामी और सप्तम भाव के स्वामी होंगे तो थोड़ा सा किसी भी काम में लापरवाही बिल्कुल मत करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। मेरी प्रभु से प्रार्थना है कि आपके लिए वर्ष बहुत अच्छा जाए। अगर तो दर्शकों आप बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, और इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।